Hi guys this is YouTube channel market mover और यहाँ पे मिलते हैं आपको क्वालिटी वाले स्टॉक्स की डिटेल। और आज फिर से एक बार ALOK INDUSTRIES को हम लोग कवर करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि कल क्या इस स्टॉक पे फिर से UPPER CIRCUIT लगेगा। और साथ ही इसी ग्रुप की और दो कंपनीज जिसने UPPER CIRCUIT लगाया वो भी मैं आपका अभी इसी वीडियो पे बताने वाला हूँ। देखिए, सभी स्टॉक्स को बाई कीजिए, इस ग्रुप के सभी स्टॉक्स काफ़ी बेहतरीन प्रदर्शन करेंगे आने वाले टाइम में। लेकिन अभी सबसे पहले मैं ALOK INDUSTRIES को कवर करता हूँ। देखिए, ALOK INDUSTRIES दस रुपये पे एनएसई पे आज इसने क्लोजिंग दी, लगभग दस रुपये पे पैंतालीस पैसे ऊपर वो रहा और UPPER CIRCUIT का जो कैटेगरी है वो चार पॉइंट सात एक परसेंट। टोटल ट्रेड जो हुआ है इस स्टॉक पे साढ़े आठ लाख शेयर्स ट्रेड हुए हैं। और जैसा कि हमने कल देखा था तीस लाख शेयर्स मार्केट में A M Os after market order खड़े थे, बट आज थोड़ा सा इस पर कमी आई है, तेईस लाख तिहत्तर हज़ार चार सौ छियासठ शेयर्स अभी भी इस पर बिड्स लगे हुए हैं। तो इस डेटा को इस डेटा से मैच करने की कोशिश करेंगे तो कल इसमें तीन लाख शेयर्स ही ट्रेड हुए थे, तीन लाख शेयर्स की ही ट्रेडिंग हुई थी। और आज अगर देखेंगे तो आठ लाख शेयर्स की ट्रेडिंग हुई है। देखिए, मैं पिछले सात दिनों का एनएसई के एक्सचेंज पे ट्रेड हुई डेटा को आपके पास प्रेजेंट कर रहा हूँ। देखिए, पाँच मई को तेरह लाख शेयर्स ट्रेड होते हैं, छः मई को सात लाख साढ़े सात लाख शेयर्स ट्रेड होते हैं। सॉरी, हाँ जी हाँ, सात मई को दस लाख सत्तासी हज़ार शेयर्स ट्रेड होते हैं और आठ मई को जैसे कि सोमवार का दिन था वो दिन सात लाख सत्तर हज़ार शेयर्स ट्रेड होते हैं और ग्यारह तारीख कल पाँच लाख निन्यानवे हज़ार शेयर्स ट्रेड होते हैं। ठीक है, सॉरी ये सर फ्राइडे का दिन था और ये मंडे, मंडे में ग्यारह मई को पाँच लाख निन्यानवे हज़ार शेयर्स ट्रेड हुए थे। आज कितना ट्रेड हुआ? आज लगभग आठ लाख सत्तर हज़ार शेयर्स ट्रेड हुए हैं। तो इस डेटा को देखते हुए हम लोग ये कह सकते हैं, और जब मार्केट खुला था तो मार्केट में एक करोड़ से भी ज़्यादा शेयर्स, एक करोड़ से भी ज़्यादा शेयर्स लाइव मार्केट पे एनएसई पे और बीएसई पे लगभग एक करोड़ के आसपास में, यहाँ तो एक करोड़ चालीस लाख के आसपास में शेयर्स लगे हुए थे। इस स्टॉक को दैट मीन्स बाई करने के लिए एक करोड़ चालीस लाख शेयर्स पेंडिंग पे पड़े हुए थे। मतलब कितनी क्वांटिटीज़ में बाइंग हो रही है और बाइंग क्यों ना हो, क्योंकि स्टॉक पता चल गया लोगों को कोई एक अच्छा खासा रिटर्न दे सकता है। सारे कंट्रोवर्सीज से निकल चुका है यह स्टॉक, आगे डीलिस्टिंग की प्रोसेस वगैरह जो भी है सब कुछ क्लियर हो गया है। स्टॉक में अब ज़बरदस्त रैली आने की वजह यही है कि कंपनीज का काम स्टार्ट हो गया है, साथ ही रिलायंस का मैनेजमेंट इसके बैक में है। देखिए, इस स्टॉक को किसी दूसरे स्टॉक के साथ जो इंसॉल्वेंसी से गुजर रही है उससे बिल्कुल भी कंपेयर नहीं कीजिएगा। इसकी वजह क्या है, क्योंकि देखिए ALOK INDUSTRIES number one textile companies में गिनती आती थी, इसे काउंट किया जाता है इंडिया की नंबर वन टेक्सटाइल कंपनी के कैटेगरी में इसे काउंट किया जाता है। और इतना ही नहीं, कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा ख़राब हुआ, जो भी हुआ ख़राब ही हुआ, इसी के वजह से ये एनसीएलटी मतलब इंसॉल्वेंसी पे चली गई, दिवालिया प्रोसेस पे चली गई। लेकिन दिवालिया प्रोसेस पे जाने के बाद जिस कंपनी ने इसे एक्वायर किया वो है रिलायंस इंडस्ट्री, इंडिया की सबसे लीडिंग ग्रोथ वाली कंपनी, जिनका मार्केट कैप 10 लाख करोड़ के आसपास में है। साथ ही है इनके मैनेजमेंट बहुत ही तगड़ी मैनेजमेंट, और मैनेजमेंट इतना बेहतरीन काम करती है कि आपने रिलायंस जियो का back support back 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 business को आपने देखा होगा कि कितना बेहतरीन बिजनेस करती है। साथ ही रिलायंस इंडस्ट्री के नाम से भी ज़्यादा रिलायंस इंडस्ट्री को टेक्सटाइल इंडस्ट्री की इतनी पकड़ और इतनी ज़्यादा नॉलेज है, क्योंकि धीरूभाई अंबानी जो रिलायंस फाउंडेशन के एक तरीके से जन्मदाता हैं, वो धीरूभाई अंबानी ने अपनी जो पहली बिजनेस स्टार्ट की थी वो टेक्सटाइल इंडस्ट्री से स्टार्ट की थी। इसीलिए ओवरऑल पूरा का पूरा जो आ, इसमें सीन बैठता है ALOK INDUSTRIES पे कि ALOK INDUSTRIES बहुत अच्छा करेगा। इसीलिए इस स्टॉक को मैंने इंसॉल्वेंसी से जैसे ही इंसॉल्वेंसी से गुजर के ये स्टॉक रिलायंस इंडस्ट्री के पास चली गई ये कंपनी, मैंने इस स्टॉक को हमेशा ट्रैक करते रहा, ट्रैक करते रहा और आप तक पहुंचाते रहा, सही न्यूज़ों को पहुंचाते रहा, जो भी अपडेट्स अच्छी आती थी वो पहुंचाता रहा। और देखिए आज आप सभी लोग एक अच्छे खासे प्रॉफिट में हैं और आने वाले टाइम में भी और भी प्रॉफिट में आप रहेंगे। मैं विश करता हूं कि आप अच्छा पैसा बनाएं इस पर्टिकुलर स्टॉक से, इससे हमारा भी एक कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और हमें भी अच्छा लगेगा कि हमारे एक पर्टिकुलर स्टॉक को ट्रैक करने से आप सभी बहुत सारे लोग, बहुत सारे लोगों ने पैसा बना लिया। अभी तो कुछ भी नहीं, जब ये स्टॉक हंड्रेड तक पहुंच जाएगा, आज दस रुपये पे है, एक जीरो इसी ने इसने अचीव कर लिया है और एक जीरो की अचीवमेंट बाकी है। उस दिन मैं पूरे चैनल के जितने भी मेंबर्स हैं उन सभी के साथ एक अच्छा सा डिस्कशन करूंगा, एक अच्छी पार्टी को ऑर्गेनाइज़ करने की कोशिश करूंगा, जिससे सभी लोग अच्छे खासे प्रॉफिट, अच्छा पैसा बनाएंगे उस समय। तो अच्छा मोमेंट होगा। Let's see hundred कब तक जाता है, इसकी आशा हमें और आप सबों को भी है। चलिए अभी दूसरे स्टॉक को देखते हैं, दूसरा स्टॉक कौन सा है। देखिए दूसरा stock Hathway Cables Datacom Limited है और इस पे भी मैंने वीडियो बना के आपको बताया है कि ये रिलायंस ग्रुप की कंपनी बन चुकी है हैथवे केबल्स। और मैंने इसको दो दिन पहले ही अपडेट दिया था, दो ही दिन में इसने 20-20 परसेंट का दो UPPER CIRCUIT मारा, लगभग 40 परसेंट ऊपर चला गया। कल भी मैंने शाम को इस पे अपडेट डाली थी कि इस पर्टिकुलर स्टॉक को प्राइस पे, क्योंकि आज बहुत वॉल्यूम पे ख़रीदारी हुई है, लगभग एक करोड़ आप देख पा रहे होंगे लगभग कितना है, एक करोड़ छः लाख छियानवे हज़ार सात सौ संतानवे शेयर। देखिए जब कैलकुलेशन करता हूँ तो हो सकता है ये डेटा पे मैं कुछ दूसरा चीज़ बोल जाऊँ, करोड़ के जगह पे लाख की काउंटिंग हो जाए, तो इसे आप खुद से करेक्ट कर लीजिएगा।
इतना पैनिक क्यों हो जाते हैं? क्योंकि एक दो कमेंट्स आ चुके हैं। देखिए वो कैलकुलेशन करने में थोड़ी सी हो सकती है मिस्टेक हो जाए। तो देखिए Hathway cables and Datacom limited, ठीक है, इस पर्टिकुलर स्टॉक को भी देखिए, स्टॉक 40 परसेंट चल चुका है। आ, थोड़ा सा ठंडा होने दें, ठंडा होने के बाद इस स्टॉक को बाइंग कीजिएगा। वो वाली प्रॉब्लम ना ले आए, F O M O FOMO, fear of missing out. इसको मैं हर एक वीडियो पे अभी इंक्लूड कर रहा हूँ क्योंकि सिचुएशन ऐसी है कि आप पैनिक ना हो जाएं। कैलकॉन विजन को मैंने आ, कल दिखाया था। कैलकॉन विजन भी एक सुपर मल्टीबैगर बनने का दमसम रखता है, स्टॉक में इतना पोटेंशियल है। सिर्फ बाईस रुपये का स्टॉक है, अभी मैंने ग्यारह रुपये पे ही अपडेट किया था, ग्यारह से बाईस रुपये तक चला गया सिर्फ और सिर्फ पंद्रह दिनों में, ठीक है। तो पैनिक ना हो, आ, थोड़ी सी वेट कर लें। अगर डेटा केबल पे मिलती है एंट्री तो थोड़ा सा लगाएं, बैठे रहें, करेक्शन का इंतज़ार करें, फिर माल खरीदना है, इंतज़ार कीजिए, आपको टाइम मिलेगा। देखिए रिलायंस इंडस्ट्री आज सेवेंटी फाइव रुपीज़ डाउन चला गया। अब रिलायंस इंडस्ट्री को जिन्होंने सोलह सौ रुपये पे बाई किया होगा उनके साथ क्या दिक्कत होगा। मैंने कहा था सोलह सौ, सोलह सौ पचास के आसपास में इनका फिफ्टी टू वीक हाई है, आप वहाँ पे संभल जाइएगा और उसके बाद थोड़ा सा ठंडा होने दीजिएगा। अभी देखिए स्टॉक ठंडा होगा, नीचे जाएगा, नीचे जाने के बाद एक लेवल पे पहुंचने के बाद मैं खुद से अपडेट करूंगा कि आप इस स्टॉक की थोड़ी सी क्वांटिटी वहां पे उठा के रख लीजिए लॉन्ग टर्म के प्रोस्पेक्टिव, प्रोस्पेक्टिव व्यू से। अभी देखता हूँ नेक्स्ट स्टॉक को। देखिए मैंने सोचा कि इसी वीडियो पे तीनों स्टॉक को कवर कर लूं। डेन नेटवर्क में भी आज by the way upper circuit लग गया है। डेन नेटवर्क कल भी UPPER CIRCUIT लगा था और आज भी UPPER CIRCUIT लगा दिया है। और यहाँ पे देखिए लगभग बहुत कम ट्रेड हुई है, बहुत ट्रेडिंग कम हुई है, बट इसके बावजूद भी बारह हज़ार सात सौ चार शेयर्स ही ट्रेड हुए हैं और अट्ठारह हज़ार दो सौ ग्यारह शेयर्स लगे हुए हैं। तो कल भी इसमें हो सकता है पाँच परसेंट का UPPER CIRCUIT आपको देखने को मिल जाए। जी हाँ, मैंने डेटा देख के मुझे ऐसा लगा, देखिए एक्चुअली मैंने ये दोनों स्टॉक को नहीं देखा था। हमारे एक व्यूअर्स ने हमें व्हाट्सएप में मैसेज किया कि आ, सर तीनों स्टॉक ने UPPER CIRCUIT लगा दिया, हैथवे केबल, डेन नेटवर्क और ALOK INDUSTRIES। आपके तीनों रिकमेंडेड किए स्टॉक्स ने UPPER CIRCUIT लगाए सर, बहुत अच्छा लग रहा आपका चैनल पे विजिट करने के बाद। तो मैंने उसी, उसी कमेंट को देखते हुए मैं वीडियो पे सोचा तीनों स्टॉक को इंक्लूड करूं। देखिए आप ग्राफ देख सकते हैं, स्टॉक में सुबह सुबह ही UPPER CIRCUIT लगा और पूरा दिन UPPER CIRCUIT पे रहा। तो तीनों स्टॉक पे थोड़ी थोड़ी पैसे उठाएं और मैं तो कहता हूं कि स्टॉक मार्केट पे जितने स्टॉक्स अच्छे अच्छे हैं सबों में पैसा लगा दें, आपका पैसा इतना डाइवर्सिफाई हो जाएगा कि पैसे हर एक कंडीशन पे आपको लॉसेस नहीं दिखेगा। मैं एक छोटा सा एग्जांपल दिखाऊंगा। कभी मैंने एक वर्चुअल पोर्टफोलियो बनाया है, उस वर्चुअल पोर्टफोलियो पे आप देखिएगा कितने डाइवर्सिफाइड कंपनीज़ को मैंने इंटर किया है। एक्चुअली में वो वर्चुअल पोर्टफोलियो that means मैंने डिज़ाइन करके रखा सिर्फ आ, कि क्या हो, हो रहा है मार्केट पे और इससे हमारा पोर्टफोलियो पे क्या असर पड़ रहा। आप देखिएगा कि मार्केट पे 40 परसेंट का करेक्शन हो चुका, बट हमारा पोर्टफोलियो वहीं का वहीं खड़ा है। कुछ स्टॉक्स लॉस दे रहे हैं तो कुछ स्टॉक प्रॉफिट दे रहे हैं। ऑलमोस्ट मैं लगभग फिफ्टी थाउजेंड के आसपास मैं प्रॉफिट में हूँ। हमारा 11 लाख का इन्वेस्टमेंट अप्रॉक्सीमेटली पता नहीं अभी कितना पहुँच गया है। मैं आपको दूसरे वीडियोस पे वो पोर्टफोलियो ज़रूर दिखाऊंगा। इसीलिए मैं कहता हूँ कि अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाइड कीजिए। जैसे बिज़नेस मॉडल को डाइवर्सिफाई किया जाता है, कंपनीज अपने एक बिज़नेस को लेकर कंपनी नहीं चलती है, अपने बिज़नेस को डाइवर्सिफाई करती है मार्केट में सर्वाइव करने के लिए कि शायद एक बिज़नेस अगर बंद हो जाए तो दूसरा बिज़नेस हम हमें वो रेवेन्यू दिलाता रहे, जैसा कि रिलायंस इंडस्ट्री कर रही है। ठीक है, तो इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा और स्टॉक अच्छे अच्छे सेलेक्ट कीजिए। कुछ ऐसे भी स्टॉक हो जो काफ़ी अंडर वैल्यू मिल रहा, पोटेंशियल बहुत रखता है। कुछ पेनी स्टॉक को भी अपने पोर्टफोलियो पे जगह दीजिए जो काफ़ी कम प्राइस पे मिल रहा है, बट फंडामेंटली इतना स्ट्रांग है। जैसे कैलकॉन विजन हुआ, फिनोटेक्स केमिकल को मैंने आपके पास प्रेजेंट किया, ALOK INDUSTRIES है, डेन नेटवर्क है, हैथवे केबल है, और आने वाले टाइम में और भी बहुत सारे स्टॉक्स को मैं पहुंचाऊंगा आप तक। बस हमारे चैनल पे बने रहे, हमारा एक ही मकसद है आपको प्रॉफिट दिलाना। मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो पे। ये वीडियो अगर अच्छा लगा होगा, एक पूरी कंप्लीट वीडियो मैंने आपको दी है, अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आ, वीडियो अगर अच्छा लगे तो आप थोड़ा सा शेयर भी कर दीजिए उन लोगों तक जो स्टॉक मार्केट को रिलेट करते हैं। कंटेंट अगर अच्छा लगता होगा तो मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद हमारा चैनल विजिट करने के लिए और हमारा वीडियो देखने के लिए। Thank you.